हेलो गाइस, बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि Tata Power नीचे क्यों जा रहा है। तो वेल, मार्केट की हालत आपको सबने देखी होगी, नहीं तो स्क्रीनशॉट और डाल दिया है मैंने, तो आप देख सकते हैं। तो लगता है कि मार्केट पे बियर ने कंट्रोल ले लिया है, तो मार्केट वीक लग रही है। बट Tata Power के साथ क्या करें वो मैं सब बताऊंगा, पर मैं उससे पहले बताना चाहूँगा कि मैंने कल एक स्टॉक बोला था कि मैंने ये लिया है और ये अच्छा करेगा। सी आज मार्केट पूरा डाउन है, तीन परसेंट तक डाउन है, फिर भी मैंने जो स्टॉक दिया है वो आप देखिए। इस बियर मार्केट में भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, चार परसेंट से भी ऊपर है, नहीं तो आप जाके चेक कर सकते हैं अब भी।
हेलो गाइस, मैं आपको कुछ स्टॉक्स के नाम बताने वाला हूँ जो आप आपको बहुत अच्छा, और जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं अपना एक स्टॉक बताऊंगा जो मैंने अभी लिया है, आज ही लिया है, और मुझे लगता है ये शॉर्ट टर्म में पंद्रह से बीस दिन में अच्छे रिटर्न दे सकता है मुझे। तो नाम आपने स्क्रीन पे देख ही लिया होगा।
I hope मेरे सब्सक्राइबर ने पूरा वीडियो देखा होगा और आज प्रॉफिट में अच्छे खासे में होंगे। अब बात कर लेते हैं Tata Power की। सी Tata Power पे जिसने स्टॉप लॉस नहीं लगाया है और वो शॉर्ट टर्म के लिए है तो उसका लॉस अच्छा तरीके से हुआ होगा। वैसे भी आज पूरे ही स्टॉक डाउन थे, तो होप लोगों ने स्टॉप लॉस लगाया होगा, नहीं तो आज के बाद वो स्टॉप लॉस लगाना सीख जाएंगे। एनीवेज, Tata Power में अब भी लोग जो प्रॉफिट में हैं तो वो थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। अगर लॉन्ग टर्म के लिए हैं तो बेफिक्र रहिए, मार्केट ऊपर नीचे होता रहता है, स्टॉक्स ऊपर नीचे रहते हैं। अगर आप लॉन्ग टर्म विजन है, अगर शॉर्ट टर्म के लिए आपने लिया है तो हो, I hope कि आपने प्रॉफिट बुक कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो थोड़े से टाइम रुकिए, let's see Monday को मार्केट कैसे रिएक्ट करता है। एनीवेज, मैंने ये Tata Power आपको 160 पे दिलाया था, तो जिसने भी लिया उसको चिंता या फिक्र नहीं होनी चाहिए। एनीवेज, मंडे को देखते हैं मार्केट कैसा रिएक्ट करता है, बट होप आपने आज स्टॉप लॉस लगाना सीख गए होंगे। एनीवेज, मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए have a beautiful day, see ya.